Very good morning all of you. आप सभी को मेरा नमस्कार। मैं रोहित मिश्रा अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज मैं उम्मीद करता हूं बिल्कुल आप लोग अच्छे होंगे और अपनी तैयारी में बिल्कुल लगे होंगे। आज स्टूडेंट्स कृषि सामान्य अध्ययन के अंतर्गत जो मेरा टॉपिक है, जो मैं आज पढ़ाऊंगा आपको, वो है Vegetable Production यानी सब्जी उत्पादन। ठीक है, तो सब्जी उत्पादन से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारियों के साथ मैं आपके सामने उपस्थित हुआ हूं, जिसके बारे में आज हम आप सबसे डिस्कशन करेंगे। तो सब्जियों से उत्पादन से संबंधित, सब्जियों से संबंधित अक्सर आपके एग्जाम में जो है वो क्वेश्चन जो है वो पुटअप किए जाते हैं, एकेडमिक में भी पूछे जाते हैं और आपके कंपटीशन एग्जाम्स में जो है इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये हमारे लिए जानना आवश्यक है कि वेजिटेबल्स का जो महत्वपूर्ण जानकारियाँ हैं सब्जियों के बारे में, उसको जानना हमारे लिए आवश्यक है। तो आइए हम आपसे साथ जो है वो बिल्कुल जो है आपसे डिस्कस करते हैं सब्जियों के बारे में, आपको बताते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम जानेंगे कि सब्जी उत्पादन को क्या कहते हैं। ठीक है, जो सब्जियों की खेती होती है उसे क्या कहते हैं, ओलेरीकल्चर कहते हैं। ठीक है, एक चीज़ जान जाइएगा, वैसे तो हम लोग क्या अभी तक अभी तक Vegetable Production क्या जानते थे, तो ये एक ओलेरीकल्चर जो है, ओलेरीकल्चर जो है वो सब्जी उत्पादन की एक स-, एक व-, एग्रीकल्चर की Vegetable Production की एक ब्रांच है। ठीक है, तो सब्जी उत्पादन यानी सब्जियों की खेती के बारे में अध्ययन करना, सब्जी का उत्पादन के बारे में अध्ययन करना को ही ओलेरीकल्चर कहते हैं। इसे अन्य भा-, अन्य एक इसका अन्य जो है, है टॉप है सब्जी उत्पादन यानी Vegetable Production या वेजिटेबल साइंस भी की जो है वो बोला जाता है। तो सब्जियों की खेती के बारे में अध्ययन करना, सब्जी उत्पादन के बारे में अध्ययन करना को क्या कहते हैं, ओलेरीकल्चर कहा जाता है। ठीक है, अगली बात है कि सब्जियों में पर्याप्त मात्रा में विटामिन एवं खनिज लवण उपस्थित होते हैं। तो कुछ चीज़ें हैं कि जो सब्जियां होती हैं हमारे लिए, देखो जो सब्जियां होती हैं, वेजिटेबल्स होती हैं, ये इनमें पर्याप्त मात्रा में vitamins, vegetables, vegetables are rich rich source of, rich source of vitamins, minerals, vitamins, minerals, protein, कार्बोहाइड्रेट्स कार्बोहाइड्रेट्स एंड क्या कहते हैं? एंड जो है एंटी कार्बोहाइड्रेट्स की हैं और एंटीफीडेंट्स हैं, मिनरल्स हैं, जी हैं, तो इट इज ठीक है। तो जो सब्जियां होती हैं, सब्जियां जो है एक विटामिन्स का, ठीक है, विटामिन्स का, मिनरल्स का और कार्बोहाइड्रेट्स का, प्रोटीन का और एंटीऑक्सीडेंट, ठीक है, एक पदार्थ होता है एंटीऑक्सीडेंट, एंटीऑक्सीडेंट, ठीक है, एंटीऑक्सीडेंट्स का जो है वो पर्याप्त जो है वो स्रोत होती हैं, ठीक है। तो जो सब्जियां होती हैं वो पर्याप्त, उस सब्जियों में पर्याप्त मात्रा में विटामिन्स पाए जाते हैं, खनिज तत्व पाए जाते हैं और कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन और जो है एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं, जो हमारे शरीर की वृद्धि एवं विकास के लिए बहुत ही आवश्यक जो है होते हैं। सब्जियां जो है वो एक पोषण का हमारे डाइट में, सब्जियां हमारे डाइट में बहुत ही अहम रोल अदा करती हैं। अगर सब्जियां हम ना लें तो सब्जियों की कमी, सब्जियों को ना खाने से कई प्रकार के विकार हमारे लिए शरीर में उत्पन्न हो जाते हैं। कई सारे विटामिन की, कई सारे तत्वों की हमारे शरीर में कमी हो जाती है। तो सब्जियां जो है प्रमुख रूप से विटामिन ए, बी, सी और जो है डी, के का, बी वन, बी टू का महत्वपूर्ण सोर्स होती हैं और तमाम प्रकार के जो खनिज तत्व हैं उसका भी महत्वपूर्ण सोर्स होती हैं, जो हमारे शरीर की समुचित वृद्धि एवं विकास के लिए आवश्यक होते हैं। और सब्जियों में एंटीऑक्सीडेंट पर्याप्त मात्रा उपस्थित होते हैं, जो हमें तमाम प्रकार की जो बीमारियां हैं उससे लड़ने की क्षमता प्रदान करते हैं। यानी हमारे शरीर को हमारे शरीर की, हमारे बॉडी की प्रतिरोधक क्षमता में वृद्धि करते हैं, जिससे हम तमाम प्रकार बीमारियों से हमारा बॉडी जो है वो रेजिस्टेंस हो जाता है, लड़ने की क्षमता उसके अंदर विकसित हो जाती है, ठीक है। तो सब्जियों को खाना हमारे डाइट में बहुत ही महत्वपूर्ण है। सब्जियों को प्रति व्यक्ति को प्रतिदिन जो है वो सब्जियों को खाना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा जो है सब्जियों का जो है एक बात और है कि जो सब्जियों का अनुसंधान केंद्र है Indian Indian vegetable research institute institute Indian vegetable research institute, जिसको हम किस नाम से जानते हैं, आई वी आर आई, ठीक है। आई वी आर आई कहाँ पर है? वाराणसी में है।
वाराणसी यूपी में, ठीक है। आई वी आर आई कहाँ पर है? वाराणसी उत्तर प्रदेश में है, ठीक है। तो आई वी आर आई भारतीय सब्जी अनुसंधान जो केंद्र है वो कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में है, ठीक है। तो और सब्जियाँ जो है वो जो हम घर के आसपास जो अपने खेती करते हैं, जैसे हम अपने घर के आसपास जो खाली स्थान होता है वहाँ पर जो हम सब्जियों को उगाते हैं उसे क्या कहते हैं? किचन गार्डनिंग कहते हैं, ठीक है। उसे क्या कहते हैं? किचन गार्डनिंग, किचन गार्डनिंग, ठीक है, किचन गार्डनिंग। तो सब्जियों को अगर हमारे पास घर के आसपास जो है वो जो खाली जगह होती है वहाँ पे सब्जियों को जो उगाना होता है, ठीक है, उसको क्या कहा जाता है? किचन गार्डनिंग कहा जाता है। किचन गार्डनिंग से लाभ क्या है कि हमें जो है वो पर्याप्त एक तो एक परिवार के लिए प्रतिदिन जो है वो साफ़ सुथरी जो है और ऑर्गेनिक एक प्रकार से कह सकते हैं कि ताज़ा सब्जियां जो है वो प्रतिदिन मिलती हैं और मनोरंजन का एक महत्वपूर्ण साधन भी होता है, ठीक है। अगर हम खाली समय है हमारे पास, हम अपने ऑफिस से या फिर जो है वो खाली अपने घरेलू कामों से जब फुर्सत होते हैं तो हम सब्जियों में जा कर के निराई गुणाई करना, खाद देना और उसमें जा कर के उसका एक प्रकार से मनोरंजन का हमारे लिए महत्वपूर्ण साधन का भी जो हमारा किचन गार्डन है वो काम करता है। और दूसरी चीज़ क्या है कि हमारे जो घरेलू सामग्रियां हैं जैसे छिलका हो गया, फिर कूड़ा करकट जो निकलता है उससे बनी खाद जो होती है उसका उपयोग हम उसमें किचन गार्डन में कर सकते हैं। तो घरेलू सामग्रियों का भी अच्छा यूज़ जो है वो हो जाता है। और दूसरी चीज़ क्या है कि जैसे घर का पानी जो निकलता है, वेस्टेज जो पानी निकलता है वो भी हम किचन गार्डन में उसको यूज़ कर सकते हैं। तो पानी का भी हम यूटिलाइज अच्छे से अपना कर सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से जो है वो सब्जियां बहुत ही जो किचन गार्डन है वो काफ़ी जो है वो इम्पोर्टेंट होता है कि आप अगर आपके पास घर के आसपास खाली जगह है तो हम आसानी से उसमें किचन गार्डन कर सकते हैं। इससे क्या होगा कि सब्जियों पे जो हमारा खर्च होगा फैमिली का वो भी हमारी बचत होगी, ठीक है। तो जो प्रतिदिन हम सब्जियों पे ख़रीद के लिए पैसे खर्च करते हैं, अगर हम किचन गार्डन छोटा सा बनाए हैं तो हमको जो है वो उससे सब्जियां प्राप्त होगी तो हमारा पैसे की भी जो है वो सेविंग होती है। तो इससे जो है वो मनी का भी हमारी जो बजट है वो भी कम होता है परिवार के प्रति, और हमको ताज़ी सब्जियां भी प्रतिदिन मिल जाती हैं और साफ़ सुथरी जो है वो ऑर्गेनिक वेजिटेबल्स एक प्रकार से कहें तो वो भी हमारे लिए पर्याप्त मात्रा में घर पे मिल जाती हैं और हमारे लिए मनोरंजन का अच्छा साधन है। तो कई प्रकार से, और जो हमारी ये जगह खाली पड़ी है घर के आसपास उसका भी अच्छे से यूटिलाइज जो है वो हो जाता है। तो इस प्रकार से जो सब्जियों की घर के आसपास खेती की जाती है वो छोटे भूभाग पर, उसे हम जो है वो किचन गार्डनिंग के नाम से जो है वो जानते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से कुछ बातें थी वो मैंने आपको बताई। अब आगे हम जो है वो कुछ अन्य फैक्ट हैं जिसको हम डिस्कस करेंगे कि सब्जियों में जो है वो रक्षात्मक भोजन, प्रोटेक्टिव फूड कहते हैं, ठीक है। सब्जियों को क्या कहा जाता है? रक्षात्मक भोजन या प्रोटेक्टिव फूड कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि ये हमारे शरीर के अंगों की रक्षा करने का काम करता है, ठीक है। सब्जियों में पर्याप्त मात्रा विटामिन, कैल्शियम, मैग्नीशियम, सल्फर पर और एंटीऑक्सीडेंट पर्याप्त मात्रा में पाए जाते हैं, जो हमारे बॉडी को प्रोटेक्शन प्रदान करते हैं, रोगों से लड़ने की क्षमता प्रदान करते हैं, बीमारियों से लड़ने की क्षमता हमारे अंदर विकसित करते हैं, ठीक है। इसीलिए इसको क्या कहा जाता है? प्रोटेक्टिव फूड के नाम से भी जाना जाता है। और भारत का सब्जी उत्पादन में, ठीक है, भारत का सब्जी उत्पादन में चीन के बाद दूसरा स्थान है, ठीक है। अ, इंडिया का जो है, जो वेजिटेबल प्रोडक्शन है, भारत का जो सब्जी उत्पादन है उसके सेकेंड रैंक है। हम बात करेंगे कि जो भारत में जो सब्जी उत्पादन में इंडिया की जो है वो सेकेंड रैंक है, ठीक है। Second position of India, second position of India, India in vegetable production, ठीक है। तो सब्जी के उत्पादन में जो है वो भारत का दूसरा स्थान है और पहला किसका स्थान है? पहला स्थान है चाइना का, ठीक है। पहला किसका स्थान है? चीन का है, ठीक है। चीन जो है वो प्रथम स्थान पे है और भारत का सब्जी उत्पादन जो है वो, जो है वो सब्जी उत्पादन में दूसरा स्थान है, ठीक है। इसके बाद भारत में कुल फसल क्षेत्रफल में लगभग 2.8% क्षेत्रफल सब्जियां होती हैं, ठीक है। जो हमारा कल्टीवेटेड एरिया है, जो हमारे यहाँ टोटल कल्टीवेटेड एरिया है, जो कुल कृषि क्षेत्र है भारत का, उसमें 2.9, ठीक है, 2.8% जो है वो जो हमारा एरिया है, क्षेत्रफल है, उसमें सब्जियों की खेती जो है वो की जाती है। और भारत में जो है वो भारत में सब्जी उत्पादन प्रोडक्शन पश्चिम बंगाल प्रथम स्थान पे है। और जब इंडिया में स्टेट की बात करेंगे कि कौन सा राज्य प्रथम स्थान पे है, तो वो है क्या है? पश्चिम बंगाल है। याद रखेंगे कि भारत में सब्जी उत्पादन में प्रथम स्थान जो है वो पश्चिम बंगाल का है, यानी सबसे ज़्यादा जो है वो क्षेत्रफल में सबसे ज़्यादा जो है सब्जियों की खेती जो की जाती है वो पश्चिम बंगाल में की जाती है, ठीक है। इसके साथ ही एक बात और है कि भारत जो है 2000 लगभग 2023-24 में जो सब्जियों का भारत में उत्पादन है वो कितना है, वो जो है वो दो दो हज़ार चौबीस, दो हज़ार तेईस और 2024 में वेजिटेबल, टोटल वेजिटेबल प्रोडक्शन, ठीक है, total vegetable, vegetable production in India कितना है भारत में टोटल वेजिटेबल प्रोडक्शन, वो है आपका 206, Point nine three मिली, ठीक है। तो इस प्रकार से 206.93 मिलियन टन हमारा वेजिटेबल का प्रोडक्शन जो है वो 2023-24 में हुआ है, जो कि पिछले साल की अपेक्षा जो है वो ज़्यादा है, ठीक है। तो हम निरंतर जो है सब्जी खेती में आगे बढ़ रहे हैं, नई नई तकनीकों को अपना रहे हैं, ठीक है। और उन्नतशील प्रजातियों को हमारे जो वैज्ञानिक हैं वो विकसित कर रहे हैं, जिससे सब्जियों का निरंतर हमारे इंडिया में उत्पादन जो है वो बढ़ रहा है, ठीक है। और कुछ फैक्ट है जिनके बारे में हम डिस्कशन करेंगे आपसे। जो तमिलनाडु जो है वो सब्जियों की उत्पादकता प्रोडक्टिविटी में प्रथम स्थान रखता है, ठीक है। जब हम प्रोडक्टिविटी की बात करेंगे, ठीक है, उत्पादकता की बात करेंगे, तो फिर उसका स्थान है तमिलनाडु का है, ठीक है। क्षेत्रफल में पश्चिम बंगाल है, और जब उत्पादकता की प्रो पर हेक्टेयर उत्पादकता की बात करेंगे, प्रोडक्टिव बात करें, तो उसका स्थान तमिलनाडु का है, ठीक है। तो तमिलनाडु का सब्जियों की उत्पादकता प्रोडक्टिव में क्या है, प्रथम स्थान है। और ट्रक गार्डन यानी ट्रक गार्डन सब्जी उत्पादन की विस्तृत एक्सटेंसिव विधि है, ठीक है। जो ट्रक गार्डनिंग है, अब ट्रक गार्डनिंग, ठीक है, ट्रक गार्डनिंग मैं पहले ही बता चुका हूँ, तो जिसके लिए ऐसी सब्जियाँ जिसके उत्पादन के लिए, विक्रय के लिए, मंडियों तक ले जाने के लिए हम ट्रकों के माध्यम से, ठीक है, ट्रकों के माध्यम से सब्जियों को ले जाते हैं लगभग मंडियों तक, तो उसे हम ट्रक गार्डनिंग कहते हैं। ऐसी खेती जिसको उत्पादन के बाद तुरंत विक्रय करने की आवश्यकता होती है, ठीक है। सब्जियां क्योंकि कच्चा माल है, सब्जियां जल्दी ख़राब हो जाती हैं, तो इनको हम ले जाने के लिए तुरंत हम अगर मंडियों तक ले जाना है, बड़ी मंडियों तक दे दूसरे राज्यों में जहाँ पर उसका मूल अच्छा है, तो उसे लिए हम ट्रक का यूज़ करते हैं, ठीक है। इसीलिए इस प्रकार की जो खेती करते हैं उसे ट्रक गार्डनिंग के नाम से जो है वो जानते हैं। तो सब्जियों का जो उत्पादन होता है उसे ट्रक गार्डनिंग कहते हैं। इसकी मार्केट जो, जबकि मार्केट गार्डन जो है, मार्केट गार्डन सब्जी उत्पादन की गहन विधि है, ठीक है। तो मार्केट गार्डन भी जो है वो सब्जी के उत्पादन की गहन विधि है, ठीक है। तो सब्जियां जो है वो एक प्रकार से कच्चा माल होती हैं जो तो जल्दी ख़राब हो जाती हैं, इसमें पानी की मात्रा ज़्यादा होती है काफ़ी, तो कुछ सब्जियां तो बिल्कुल ही जल्दी से, टमाटर है तो काफ़ी जल्दी वो ख़राब होता है, तो उसको बेचने के लिए बहुत जल्दी जो है वो आवश्यक होता है। तो इसका मार्केट जो है वो हमको आसपास के मार्केट में हमको बेचना पड़ता है, ठीक है। तो इस प्रकार से इसे हम आ, मार्केट गार्डन के नाम से भी जानते हैं। इसके बाद हरी पत्तियां जो होती हैं, हरी पत्तीदार सब्जियां में लोहा फोलिक अम्ल जो है प्रचुर मात्रा में होता है, ठीक है, जिसको हम एफी कहते हैं। जो हरे पत्तेदार सब्जियां होती हैं जिसे लीफ वेजिटेबल कहते हैं। लीफ वेजिटेबल्स में क्या आती हैं, जैसे पालक होती है, ठीक है, आ, पालक होती है, बथुआ होता है, और चौलाई होती है, और जो है मेथी का साग होता है, और इसके अलावा पत्ते की गो पत्ता गोभी होता है। तो इसमें जो है पर्याप्त मात्रा में आयरन उपस्थित होता है। आयरन को यानी एफी जिसको लोहा या फोलिक एसिड के नाम से जानते हैं। तो जो हमारे शरीर के लिए रक्त के जो है वो रक्त को थक्का बनाने के लिए बहुत ही आवश्यक होता है। आयरन की पर्याप्त मात्रा जो है वो हरी पत्तेदार सब्जियों में पाई जाती है। इसके बाद खीरा जो होता है वो नॉन क्लाइमेटिक नॉन क्लाइमेटिक सब्जी होती है, ठीक है, नॉन क्लाइमेटिक सब्जी होती है, ठीक है। खीरा जो है वो नॉन क्लाइमेटिक फूड्स होता है, ठीक है। खीरा क्या है, नॉन क्लाइमेटिक है। नॉन क्लाइमेटिक ऐसे फूड होते हैं जो कि प्रत्येक मौसम में हो जाते हैं, ठीक है। उनको हल्का जो है हल्का जो है कम तापमान पे भी उगाते हैं और अधिकतम तापमान पे भी वो अपना सर्वाइव करते हैं, नॉन क्लाइमेटिक फूड कहलाते हैं। तो खीरा नॉन क्लाइमेटिक फूड होता है। और मिर्च में क्या होता है, तो मिर्च में जो है वो विटामिन बी और सी अधिक मात्रा में पाया जाता है, ठीक है। तो मिर्च में जो है वो जो विटामिन होता है वो क्या होता है, विटामिन बी और सी होता है, ठीक है। और इसके बाद जो है लहसुन में जो तीक्ष्ण गंध होती है वो डाई एलाइल डाई सल्फाइड के कारण होती है, ठीक है। डाई एलाइल डाई सल्फाइड के कारण होती है, ठीक है। लहसुन की जो तीक्ष्ण गंध आती है, जिसके कारण से देखिए आप लोग खाए होंगे तो लहसुन में जो है तीक्ष्ण गंध आती है जैसे, तो उसकी किस कारण से आती है, ये एक केमिकल्स होता है जिसको बोलते हैं डाई एलाइल डाई सल्फाइड के कारण जो है वो इसमें तीक्ष्ण जो है वो गंध आती है। इसके बाद परवल और लौकी, परवल लौकी एवं मिर्च फूलों का रंग सफ़ेद होता है, ठीक है। आपने देखा होगा बिल्कुल आ, कितने लोग जो है वो इसका फूल देखे हैं, आप कमेंट करने में बताएंगे, ठीक है। तो इसमें परवल और लौकी और मिर्च जो फूल होते हैं, फ्लावर होते हैं, वो सफ़ेद कलर के होते हैं, ठीक है। तो इसमें इसके बाद जबकि कुकुरबिटेशियस जो क्रॉप होती है, जो कुकुरबिटेशी कुल के होते हैं, ठीक है, तो कुकुरबिटेशी एवं क्रूसीफेरी सब्जियों में रंग पीला होता है। तो कुकुरबिटेशी में क्या आते हैं, कुकुरबिटेशी में लौकी, खीरा, कद्दू, तरोई, ये सब आते हैं। तो इनके जो फूल का रंग होता है वो पीला होता है, देखे होंगे। और जो क्रूसीफेरी फैमिली होती हैं, जो सरसों वर्गीय सब्जियां होती हैं, ठीक है, जैसे आपका जो है पत्ता गोभी, फूल गोभी हो गया, ठीक है, तो और ये मूली हो गया, तो जितनी क्रूसीफेरी फैमिली की सब्जियां होती हैं उसका जो रंग होता है, उसके फूल का जो रंग होता है वो पीला होता है, ठीक है। तो कुकुरबिटेशियस और क्रूसीफेरी सब्जियों का कलर जो है वो फूला होता है, पीला होता है। इसके अलावा जो है वो कुछ वैरायटीज़ हैं, जैसे पूसा लाल, पूसा सुनहरी, पूसा सफ़ेदा, शकरकंद की किस्में होती है, ठीक है। शकरकंद तो क्या कहते हैं, शकरकंद यानी कि शुगर बीट जिसको बोलते हैं, शुगर बीट, ठीक, शुगर बीट। तो शुगर बीट या शकरकंद, शकरकंद जो की वैरायटी जो होती है पूसा लाल है, पूसा सुनहरी है, पूसा सफ़ेदा है, ठीक है। तो ये जो पूसा लाल है ये लाल रंग की, इसके जो गुदा होता है वो लाल रंग का होता है, ठीक है।
और इसका जो गूदा होता है सफ़ेदा का सफ़ेद रंग का होता है। तो शुगर बीट की जो किस्म है, पूसा लाल, पूसा सुनहरी और पूसा सफ़ेदा जो है वो शकरकंद की किस्में जो है वो होती हैं। इसके अलावा चौलाई और जो बैगन होती हैं, ठीक है, चौलाई, बैगन, खीरा, परवल, ग्वार, ककड़ी, मटर आदि का उत्पत्ति स्थल जो है वो भारत है, ठीक है। जब ओरिजिन प्लेस की बात करें, उत्पत्ति स्थान की बात करें, तो सब्जियों का अलग-अलग क्षेत्र में कई सारी सब्जियों का जो उत्पत्ति स्थान है वो अलग-अलग देशों में हुआ है। लेकिन भारत में जो सब्जियों का उत्पत्ति हुई है, जो ओरिजिन प्लेस है, जो भारत में उत्पत्ति हुई है वो है चौलाई है, बैगन है, खीरा है, परवल है, ग्वार है, ककड़ी है, मटर है आदि का उत्पत्ति स्थान जो है वो भारत में है। इसके अलावा बात करें टमाटर और इसका टमाटर, टमाटर का और आलू का, ठीक है, ये भी मुख्य सब्जियां हैं। तो इसका जो ओरिजिन प्लेस है, इसका जो, जो इसका उत्पत्ति स्थल है, इसका जो उत्पत्ति स्थल है वो कहाँ पर है, इसका जो उत्पत्ति स्थल है वो कहाँ पर है, पेरू में है, ठीक है, कहाँ पर है, पेरू में है, ठीक। तो याद रखिएगा ये उत्पत्ति स्थान है। उसके बाद सामान्य जो सब्जियां, सामान्यतः जो सब्जी, सभी सब्जियां क्षारीय प्रकृति की होती हैं, ठीक है। तो सभी लगभग जनरली जो सब्जियां होती हैं वो सैलाइन होती हैं, क्षारीय प्रकृति की होती हैं। लेकिन जो टमाटर होता है वो अम्लीय प्रकृति का होता है। टमाटर में साइट्रिक एसिड पाया जाता है, यानी विटामिन सी पाया जाता है, जिसके कारण उसका जो है स्वाद जो है खट्टा होता है और वो अम्लीय प्रकृति का जो है वो होता है। इसके अलावा सामान्यतः सभी फल जो है वो एसिडिक नेचर के भी होते हैं। ये भी कह सकते हैं कि जो हमारे फ्रूट्स हैं वो ज़्यादातर एसिडिक नेचर के होते हैं, जिसमें विटामिन सी हो पाया जाती है। तो ज़्यादातर फ्रूट्स, सब फ्रूट नहीं कह सकते, तो ज़्यादातर जो फ्रूट्स होते हैं वो अम्लीय प्रकृति के होते हैं, जिसमें विटामिन सी जो है वो पाई जाती है। इसके अलावा सब्जियां जो होती हैं वो विटामिन एवं खनिज पदार्थों का अच्छा स्रोत मानी जाती हैं। तो ये मैं पहले ही बता चुका हूँ कि सब्जियां जो है विटामिन एवं खनिज तत्वों का जो है वो अच्छा सोर्स जो है वो गुड सोर्स मानी जाती हैं। और सब्जियों में जो ऑयल परसेंटेज होता है वो 0.1% होता है। कितना होता है? 0.1% होता है। इसके बाद सब्जियों में पोटेशियम की अधिकता पाई जाती है, ठीक है। सब्जियों में जो सबसे ज़्यादा जो मिनरल पाया जाता है उसमें पोटेशियम होता है। तो सब्जियों में जो पोटेशियम होता है उसकी अधिकता पाई जाती है। और विश्व में जो सब्जी उत्पादन में चीन के बाद भारत का दूसरा स्थान है, ठीक है। विश्व में सब्जी उत्पादन में चीन के बाद जो है भारत का दूसरा स्थान है। और ट्रक गार्डनिंग जो है वो ट्रक गार्डनिंग जो है वो शहर से दूर बृहद क्षेत्र एक या दो सब्जियों को बड़े पैमाने पर उत्पादन करना है, ठीक है। तो सब्जियों बड़े पैमाने पर जब सब्जी खेती करते हैं उसको एक क्षेत्र से दूसरे स्थान पर ले जाने के लिए हमको ट्रक की आवश्यकता पड़ती है। तो ज़्यादा मात्रा में सब्जियों को जो खेती करते हैं एक स्थान से दूसरे स्थान तक मार्केट पर ले जाने के लिए उसे हम ट्रक गार्डनिंग के नाम से जो है वो जानते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से जो है वो सब्जियां काफ़ी महत्वपूर्ण रोल अदा करती हैं हमारी डाइट में, हमारे लिए। और आगे बारे में, इसके बारे में थोड़ा सा कुछ महत्वपूर्ण जानकारियाँ हैं। तो सब्जियों का वर्गीकरण की बात करें, ठीक है, क्लासिफिकेशन ऑफ वेजिटेबल्स, सब्जियों का वर्गीकरण कैसे किया गया है, कैसे उनको क्लासीफाई किया गया है, तो अलग-अलग आधार पे, अलग-अलग बेसिस पे उनको क्लासीफाई किया गया है, उपयोग में आने वाले भाग के आधार पे, ठीक है। जैसे हम उनका यूज़ करते हैं, मतलब कि सब्जियों के उपयोग कैसे करते हैं, उनके उपयोग के आने वाले भाग, आने वाले के आधार पे कैसे हम उनका यूज़ करते हैं, उसके आधार पे हम उनको अलग-अलग प्रकार से जो है वो क्लासीफाई किए हैं। यानी जैसे लीफ वेजिटेबल्स हैं, जिसका हम लीफ यूज़ करते हैं वो लीफ वेजिटेबल्स हो गई, ठीक है। जिसका तना यूज़ करते हैं वो कंद वाली सब्जियां हो गई, ठीक है। कुछ का हेड यूज़ करते हैं तो उनके बारे में हम डिस्कशन करेंगे। तो इस प्रकार से जो लीफ वेजिटेबल्स हैं, सबसे पहले सब्जियों का उपवर्गीकरण, पत्तियों वाली सब्जियां कौन सी है, लीफ वेजिटेबल्स, ठीक है। तो पत्तियां वाली सब्जियां कौन सी हैं, जैसे पालक हो गया, मेथी, चौलाई, बथुआ, सलाद, सरसों, ये मुख्यतः बीज से तैयार की जाती हैं, ठीक है। ये बीज से मुख्यतः तैयार की जाती हैं और ये सारी इनका जो है वो जो उपयोग किया जाने वाला भाग होता है वो पत्ता होता है, ठीक है। तो इस प्रकार से पत्ते वाली सब्जियां जो होती हैं वो इतनी होती हैं। इसमें पत्ता गोभी जो है वो नहीं लिखा है, तो पत्ता गोभी भी होती है। इसके बाद फूल वाली सब्जियां कौन सी होती हैं, जिसका हम फूल यूज़ करते हैं, जिसको खाने के लिए हम फूल का यूज़ करते हैं, फ्लावर्स का यूज़ करते हैं, वो होती हैं फूल गोभी और स्प्राउट। क्या होती हैं? फूल गोभी और स्प्राउट, जिनके फ्लावर्स का यूज़ हम खाने के लिए उपयोग करते हैं। इसके बाद फल वाली सब्जियां यानी फ्रूट्स वेजिटेबल्स कौन सी हैं जिसका हम फल यूज़ करते हैं, वो हैं टमाटर, मिर्च, बैगन, भिंडी और ककड़ी। इनका हम फ्रूट जो है वो खाने के लिए यूज़ करते हैं। तो ये जो है वो उपयोग के आधार पर वर्गीकरण है। इसके बाद खीरा, कद्दू, इनका भी हम फ्रूट्स का यूज़ करते हैं। ये सब जो है वो जितनी भी सब्जियां हैं उनके फ्रूट का यूज़ हम खाने के लिए उपयोग करते हैं। इसके बाद फली वाली सब्जियां कौन सी हैं? फली वाली सब्जियां जिनके हम खाने के लिए फली का यूज़ करते हैं तो वो हैं आपके ग्वार हो गया, सेम हो गया, मटर हो गया, चौला हो गया, इन सब का हम जो है वो फली का यूज़ करते हैं खाने के लिए। तो इनका जो है वो मुख्यतः जो है वो फलियों का उपयोग किया जाता है। फली के अंदर जो दाने होते हैं उनसे हम उसको खाते हैं। तो ये आपके जो है एक प्रकार से फली वाली सब्जियां, पॉड वेजिटेबल्स भी इनको हम कहते हैं, ठीक है। इसके बाद जड़ वाली फसलें, ठीक है, रूट वेजिटेबल्स जिसको कहते हैं, रूट वेजिटेबल्स, रूट जो वेजिटेबल्स है वो है आपकी मूली, गाजर, शलजम, चुकंदर आदि, ठीक है, जिनके हम रूट का उपयोग करते हैं। ऐसी सब्जियां जिनके जड़ का उपयोग किया जाता है, जिनका जो फूड मटेरियल होता है वो जड़ों में एकत्रित होता है और उनका जड़ का खाने योग्य जो भाग होता है वो जड़ होता है, उसे हम क्या कहते हैं, रूट्स वेजिटेबल कहते हैं। तो इससे है मूली है, गाजर है, शलजम है, चुकंदर है, इनका रूट्स जो है वो वेजिटेबल के रूप में प्रयोग किया जाता है। इसके बाद सल्क वाली सब्जियां कौन होती हैं, यानी बल्ब क्रॉप, ठीक है। सल्क यानी बल्ब क्रॉप्स कौन कौन सी होती हैं, तो बल्ब वाली सब्जियां होती हैं प्याज एवं लहसुन, ठीक है, जिनको हम बल्ब क्रॉप या बल्ब वेजिटेबल, जिनका खाने योग्य भाग जो है उसको बोलते हैं बल्ब या सल्क बोलते हैं, तो उनका उपयोग करते हैं, वो है आपकी प्याज और लहसुन। इसके बाद ट्यूबर वाली फसल कौन सी है, कंद, ठीक है, जिनका कंद जो है तना जो होता है वो मॉडिफाइड हो जाता है, ठीक है, तना जो है मॉडिफाइड हो जाता है, जिसको हम ट्यूबर कहते हैं। ट्यूबर क्या होता है कि शकरकंद हो गया, आलू हो गया, अरबी, जिमीकंद, अदरक, इनका जो है क्या होता है कंद यानी मॉडिफाइड स्टेम की बात करें तो जिनका स्टेम मॉडिफाइड स्टेम यूज़ किया जाता है, जिसे हम ट्यूबर कहते हैं, वो है शकरकंद, आलू, अरबी, जिमीकंद और अदरक, ठीक है। तो ट्यूबर वेजिटेबल्स कौन कौन सी हैं, शकरकंद, आलू, अरबी, जिमीकंद और अदरक, बिल्कुल अच्छे से याद रखेंगे। इसके बाद सलाद वाली सब्जियां कौन होती हैं, ठीक है, सलाद वाली सब्जियां होती हैं सलाद, सलेरी, पार्सले, ठीक है, ये प्रकार से लीफ वेजिटेबल्स में भी आती हैं, जिनकी लीफ का हम जो है उपयोग करते हैं सलाद के रूप में, ठीक है। तो इस प्रकार से जो है वो उपयोग के आधार पे हमने वर्गीकरण किया। इसके बाद प्रवर्धन विधि के आधार पे, प्रवर्धन विधि के आधार पे इनका वर्गीकरण, ठीक है, मेथड ऑफ प्रोपोगेशन, ठीक है, जिसको हम क्या कहते हैं मेथड ऑफ प्रोपोगेशन के according, basis of method of propagation, यानी उनकी, उनकी प्रवर्धन विधि के आधार पे हम उनका वर्गीकरण कैसे करते हैं। तो पौधों को नर्सरी के द्वारा, ठीक है, नर्सरी के द्वारा हम जिसमें नर्सरी के द्वारा नर्स जिनकी ऐसी सब्जियां जिनकी पौधे तैयार की जाती है उन्हें हम नर्सरी वेजिटेबल्स के नाम से जानते हैं। तो जैसे आपका हो गया गोभी वर्गीय जितनी भी फसलें हैं उनको भी हम नर्सरी में तैयार करते हैं, जैसे हो गया कि फूल गोभी, पत्ता गोभी, गांठ गोभी, अन्य ब्रोकली, इन सभी को जो है हम नर्सरी तैयार करते हैं बीजों को बो करके, तब इनकी रोपाई की जाती है। तो उन्हें हम क्या कहते हैं, आपकी नर्सरी वेजिटेबल्स के नाम से जानते हैं। इसी प्रकार से टमाटर और मिर्च की भी हम नर्सरी लगाते हैं, बैगन और प्याज, ठीक है, इन सभी को किस नाम से जानते हैं, नर्सरी वेजिटेबल्स, नर्सरी वेजिटेबल्स के नाम से जो है वो जानते हैं। इसके बाद सीधे सीड वाले, ठीक है, सीधे बीज के द्वारा जिनकी बुआई की जाती है, डायरेक्ट जो है वो डायरेक्ट रूप से सीड सोइंग करते हैं, ऐसी सब्जियां जिनको बीज के द्वारा बीजों को बो करके लिया जाता है, तो इस प्रकार की सब्जियां जो है वो सीड वेजिटेबल्स के नाम से जानी जाती हैं। जैसे ग्वार हो गया, सेम, चौला, मूली, गाजर, तरबूज, खरबूज, खीरा, टिंडा, टिंडू, ये सब जितनी भी सब्जियां होती हैं ये सीड वेजिटेबल्स के अंतर्गत आती हैं। इसके बाद क्लोव्स में जहाँ बात करें तो जैसे जिसको हम सल्क या क्लोव बल्ब के द्वारा कहते हैं। तो लहसुन और प्याज, ये तो मैं पहले ही बता चुका हूँ आपको कि इन्हें कोल या बल्ब, क्लोव्स या बल्ब के नाम से जानते हैं, लहसुन और प्याज। इसके बाद कंद या फिर प्रकंद ट्यूबर और राइजोम्स द्वारा, तो राइजोम्स वेजिटेबल्स के अंतर्गत आती हैं अरबी, आलू, रतालू, ये सब भी जो है ट्यूबर क्रॉप्स या फिर राइजोम क्रॉप्स के अंतर्गत आती हैं। इसके बाद वेल वाली फसलें होती हैं, यानी वाइन द्वारा जो इसको तो है, जो शकरकंद, परवल आदि, ये सब क्या होती हैं, फैलने वाली सब्जियां होती हैं, इसको वाइन वेजिटेबल्स के नाम से जानते हैं। जैसे शकरकंद हो गया, परवल हो गया, ठीक है, तो इससे हम जो है वो वाइन वेजिटेबल्स या बेल वेजिटेबल्स के नाम से जानते हैं। इसके बाद वार्षिक सब्जियां, एनुअल वेजिटेबल, ठीक है, जो वार्षिक सब्जियां नहीं वर्ष भर रहती हैं, वे सब्जियां जो अपना जीवन चक्र एक मौसम या एक वर्ष में पूरा कर लेती हैं, ठीक है, ऐसी सब्जियां जो एक मौसम या एक वर्ष में अपना जीवन चक्र, लाइफ साइकिल कंप्लीट कर लेती हैं, उन्हें क्या कहा जाता है, उन्हें हम एनुअल वेजिटेबल्स के नाम से जो है वो जानते हैं। जैसे क्या होती हैं, भिंडी, ठीक है, टमाटर, चौला, बैगन, पालक, तरबूज व खरबूज, ठीक है, तो ये सब्जियां केवल एक मौसम में ही अपना लाइफ साइकिल कंप्लीट कर लेती हैं, इन्हें हम सीजनल वेजिटेबल्स के नाम से जानते हैं। इसके बाद द्विवर्षीय सब्जियां, जिसे हम बाइन्यूअल वेजिटेबल्स कहते हैं, तो इसमें जो है पहले वर्ष जो वनस्पति वृद्धि होती है तथा दूसरे वर्ष जो है फूल व फल आते हैं, जैसे मूली हो गया, गाजर हो गया, पत्ता गोभी हो गया, फूल गोभी, प्याज या शलजम, ठीक है। तो ऐसी सब्जियां ये मुख्यतः जो है वो जो जो बाइन्यूअल वेजिटेबल्स हैं, इनको जब हम सीड का प्रोडक्शन करते हैं, ठीक है, तो ऐसी सब्जियां जो एक वर्ष में तो केवल अपना जो है फ्रूटिंग फ्लावरिंग करती हैं, अगले वर्ष जो है उसमें बीज का निर्माण होता है, तो उसे हम जो है वो बाइन्यूअल वेजिटेबल्स कहते हैं। जिन सब्जियों में सब्जी उत्पादन, वो बीज का उत्पादन हम करते हैं, तो उसमें हम बाइनुअल वेजिटेबल्स का प्रोडक्शन करते हैं। जब बीज का उत्पादन करना होता है तभी हम अगले वर्ष जो है उसको लेते हैं, नहीं एक साल में उसका हम उपयोग जो है वो उसके फल का उपयोग हम कर लेते हैं, ठीक है। इसके बाद बहुवर्षीय सब्जियां होती हैं, इसको हम पेरिनियल वेजिटेबल्स कहते हैं। बहुवर्षीय सब्जियां या पेरिनियल वेजिटेबल्स। तो पेरिनियल वेजिटेबल्स कौन कौन सी होती हैं? शकरकंद हो गया, परवल हो गया, लहसुन हो गया, अदरक हो गया, आलू हो गया, रतालू हो गया, जिमीकंद हो गया। ये सब्जियां जो है वो कई वर्षों तक रहती हैं, ठीक है, फिर कई वर्षों तक जो है वो ये रहती हैं। तो जैसे शकरकंद हो गया, परवल हो गया, लहसुन हो गया, अदरक हो गया, ये सब जितनी भी सब्जियां हैं ये कई वर्षों तक जो है वो मिट्टी के अंदर मुक्ता जो है वो बनी रहती हैं और इसका उपयोग हम कर सकते हैं, ठीक है। इनका मुक्ता जो है वो जो प्रोपोगेशन होता है वो हम स्टेम कटिंग के द्वारा जो है वो इनके तनों के द्वारा भी इनका प्रोपोगेशन हो जाता है। तो इस प्रकार से सब्जियों के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारियाँ मैंने आपको दी। नेक्स्ट क्लास में हम अगले टॉपिक के साथ आपके साथ कुछ नए टॉपिक के साथ आपके साथ डिस्कस करेंगे। आज की क्लास में स्टूडेंट बस इतना ही, नए फिर आपसे मिलते हैं। आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब कर रहे और हमसे जुड़ करके महत्वपूर्ण जो है एग्रीकल्चर की जानकारी जो है वो ले सकते हैं। तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।